Hello this is Shankar and you watching Campus News. दोस्तों, Indira Gandhi National Open University यानी कि इग्नू के जून 2022 के जो है सभी कोर्सेज का और सभी ईयर का जो है एग्जामिनेशन फॉर्म जो है रिलीज कर दिया गया है। तो आज हम यही बताने वाले हैं कि कैसे आपको अपना एग्जामिनेशन फॉर्म फिलअप करना है, साथ में एग्जामिनेशन फॉर्म फिलअप करते समय जो है किन किन बातों का ध्यान रखना है, साथ में एग्जामिनेशन फॉर्म फिलअप करने की जो है लास्ट डेट क्या है और लेट फीस के साथ जो है आप कब तक फिलअप कर सकते हो, साथ में जो है कुछ इंपॉर्टेंट गाइडलाइंस और इंस्ट्रक्शन भी जो है इग्नू की तरफ से जो है रिलीज़ किया गया है। तो आज हम इसके ऊपर में चर्चा करेंगे। बाकी अगर आप चैनल पर नए हो चैनल को Subscribe कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस करके ऑल का बटन दबा लीजिएगा ताकि इग्नू से रिलेटेड सारा अपडेट हमारे चैनल पर आपको मिलता रहे। तो दोस्तों, Indira Gandhi National Open University यानी कि इग्नू के जो है जून 2022 के जो है सभी कोर्सेज और सभी ईयर का जो है एग्जामिनेशन फॉर्म जो है रिलीज कर दिया गया है। तो आपको इग्नू के ऑफिशियल वेबसाइट जो कि IGNOU dot A C dot in है, इस पर आना है। इस पर आके जो है यहाँ पे लेफ्ट साइड में सबसे ऊपर में ही देख सकते हो online submission of the examination form for June 2022 term end examination. तो इस पर आपको जो है क्लिक कर देना है। यहाँ पे जब आप क्लिक करोगे तो आपके सामने जो है एक नया पोर्टल खुलेगा। तो यहाँ पे जो है guidelines instruction for the submission of the online examination form June 2022 T यहाँ पे जो है देख सकते हो। तो यही है। बाकी यहाँ पे देख सकते हो कि 1 जून को ये जो है एग्जामिनेशन फॉर्म आपका रिलीज कर दिया गया था और ये जो है 25 जून तक विदाउट लेट फीस के साथ जो है आप अपना जो है एग्जामिनेशन फॉर्म जो है फिलअप कर सकते हो। हर एक सब्जेक्ट का आपको जो है 200 जो है एग्जामिनेशन फीस जो है देना होगा। बाकी जो है 26 जून से लेके 30 जून तक आप जो है लेट फीस के साथ जो है अपना एग्जामिनेशन फॉर्म जो है फिलअप कर सकते हो। तो यही जो है इसका डेट है। तो ये जो है डेट का जो है आप ज़रूर ध्यान रखिएगा। बाकी जो गाइडलाइंस यहाँ पे रिलीज किया गया है ये जो हर एक बार की तरह है, तो आप जो है इसको खुद से भी जो है डाउनलोड करके पढ़ सकते हो। इसमें यही दिया हुआ है कि आपको जो है एग्जामिनेशन फॉर्म फिलअप करते समय जो है आपको ज़रूरी चीज़ों का ध्यान रखना है, जिसमें आपको जो है अपना आप इस बार अगर आप एग्जाम दे रहे हैं जून जुलाई में तो आपको जो है अपना जो है सबसे पहले तो असाइनमेंट जो है जमा होना चाहिए, तभी जो है आप एग्जाम में जो है हिस्सा ले पाओगे, वरना जो है नहीं ले पाओगे। तो ये सब जो है इसमें कहा गया है। तो इस असाइनमेंट का अभी जो है सबमिट करने की जो है डेट एक बार फिर से एक्सटेंड कर दिया गया है जो कि 15 जून तक है। तो आप जो है अपना असाइनमेंट जो है जमा कर सकते हो। तो यही है। बाकी ये इंस्ट्रक्शन और गाइडलाइंस जो आप खुद से भी जो है पढ़ सकते हो। रजिस्ट्रेशन के समय में जो है आपके पास में जो है सेंटर चूज करने के लिए आपको जो है ऑप्शन दिया जाएगा कि कौन से सेंटर पे जो है आप एग्जाम देना चाहते हो। तो ये सब जो है देख के आप जो है अपना एग्जामिनेशन फॉर्म फिलअप करिएगा। तो आपको जो है एग्जामिनेशन फॉर्म फिलअप करने के लिए जो है आपको सबसे नीचे आना है और नीचे आके जो है आपको यहाँ पे जो है आई हैव रीड डिक्लेयर ये इस पे जो है आपको क्लिक करना है और क्लिक करके proceed fill online exam form पे आपको जो है क्लिक कर देना है। यहाँ पे जब आप क्लिक करोगे तो आपके सामने देख सकते हो कि नया जो है पोर्टल खुल के आ चुका है। यहाँ पे एग्जामिनेशन फॉर्म टी जून 2022 आपको लिखा आ रहा है। तो यहाँ पे जो है देख लें। सबसे पहले तो आपको जो है प्रोग्राम कोड यहाँ पे डालना होगा। जो भी प्रोग्राम कोड है आप जो है अपने फी रिसिप्ट पे होगा तो वहाँ पे जो है ज़रूर देख ले। उसके बाद जो है एनरोलमेंट नंबर आपको डालना है। फिर जो है आपको एग्ज़ाम सेंटर जो है रीजनल आपको जो है चूज करना है। यहाँ पे जो भी है आपका अलीगढ़ है, अहमदाबाद है, जो भी है आपको जो है यहाँ पे चूज करना है। उसी के अकॉर्डिंग जो है आपका एग्जाम सेंटर जो है अलॉट किया जाएगा। तो यहाँ पे दिल्ली एनसीआर है तो आपको जो है दिल्ली एनसीआर डाल देना है। उसके बाद जो है सबमिट पे जो है आपको क्लिक कर देना है। इससे पहले ये आपको ध्यान रखना है कि सभी कोर्सेज और सभी सब्जेक्ट का जो है आपको 200 एग्जामिनेशन फीस है, इसी के अकॉर्डिंग जो है आपको फिलअप करना है। तो फिलअप करते समय जो है आप जो है अपने साथ में जो है डेबिट कार्ड या फिर क्रेडिट के कार्ड के माध्यम से ही जो है अपना फीस जो है जमा कर सकते हो। तो इसी के अकॉर्डिंग और इसी द्वारा जो है आप जो है अपना जो है फीस जमा करोगे। और नेक्स्ट स्टेप में जो है आपको जो है सेंटर चूज करने का जो है ऑप्शन मिलेगा कि कहाँ पे आप जो है अपना एग्जाम दे सकते हो और कौन से जगह पे, तो वो जो है चूज कर लीजिएगा। बाकी इसी तरीके से जो है आपको अपना एग्जामिनेशन फॉर्म फिलअप करना है। बाकी और भी कोई सवाल होगा या फिर कोई कन्फ्यूजन होगा तो आप हमें कमेंट करके या फिर डायरेक्ट Instagram पे फॉलो करके भी जो है पूछ सकते हो, जिसका लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो ये जो है रजिस्ट्रेशन फॉर्म, जिसे एग्जामिनेशन फॉर्म भी जो है कहते हैं, ये जो है आप 25 जून से पहले पहले जो है ज़रूर भर ले। उसके बाद भी अगर आप जो है कोई भी रीजन के वजह से फिलअप नहीं कर पाते हैं तो 26 जून से लेके आप जो है 30 जून के बीच में जो है आप लेट फीस के साथ जो है ये एग्जामिनेशन फॉर्म जो है फिलअप कर पाओगे। बाकी और भी कोई सवाल है तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। बाकी आज के इस वीडियो में इतना ही। शुक्रिया, धन्यवाद।